हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी I hope you all are doing well फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं आपसे हाथी यानि एलिफेंट से संबंदित कुछ बाते सेयर करूँगा सो फ्रेंड्स स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल दीप छाया डीप और सी में आईए शुरू करते हैं हाथी लेट कर नहीं बलकि खड़े होकर सोते हैं हाथीयों में यौवा नवस्ता आम तोर पर 13-14 साल की आयू में आ जाती है एक हाथी पानी की गंद को लगबग 4.5 किलिमेटर दूरी से सूंग सकता है हाथी दिन में बहुत कम सोते हैं बस जादस जादस 4 गंटे हाथी एक एकलावता जानवर है जो की कूद नहीं सकता है और हाथी के चार घुटने होते हैं हर हाथी की गरज हर मनुस्य के आवाज की तरह अलग होती है अगर किसी हाथी को कोई चोट लगती है तो दूसरा हाथी उसकी सहायता जरूर करता है अगर किसी जुंड का एक हाथी मर जाए तो सारा जुंड अजीब अजीब तरह से गरज कर सोक मनाता है हाथी साफ सुत्रा रहना पसंद करते हैं और हर रोज नहाते हैं हाथी अपनी सून्ड से एक फर्श पर गिरा हुआ छोटा सिक्का भी उठा सकते हैं हाथी अपने सूर से ब्रस को पकड़ कर कलाकारी भी कर सकते हैं अब तक दुनिया में प्राप्त हुए भिन भिन जीवास्मों से पता चला है कि आज से 5 करोन साल पहले हाथियों की करीब 170 प्रजातियां विक्सित थी यह जीवास्म आस्टेलिया और अर्टाटिका को छोड़कर सभी महाद्वीकों में पाए गए हैं मादा हाथी हर चार साल में एक बच्चे को जरूर जन्म देती है उसका गर्बकाल आउस्तन 22 महिने तक का होता है एक प्रित्सत मामलों में जुडवा बच्चे जन्म लेते हैं नौ जन्म हाथी की लंबाई लगभग 83 सेंटेमीटर और वजन 112 किलो तक का होता है इतने बड़े कान होने के बावजूद भी हाथियों के सुनने की छमता कम होती है आफ्रीकन हाथी के कान भारती हाथियों के तुलना में बड़े होते हैं आपने देखा होगा कि हाथी दिन भर अपने कान हिलाता रहता है या आप जानते हैं कि वह ऐसा क्यों करते हैं असल में हाथी अपने विसाल काय सरी की गर्मी को कानों के जरिय बाहर छोड़ता है या काम हाथी के कानों की कोशिकाएं करती हैं यही कारण है कि आफरीका के हाथियों के कान बहुत बड़े होते हैं क्योंकि वहां गर्मी ज़्यादा पड़ती है एक वयस्क आफ्रीकन हाथी का वजन लगबख 6,160 kg तक होता है जबकि भारती हाथियों का वजन लगबख 5,000 kg तक होता है हाथियों का जीवान काल भी आउस्तन हम मनुस्यों की तरह ही लगबख 17 साल का होता है हाथी आम तौर पर 6 km प्रेती घंटे की रफ्तार से चलते हैं हाथी लंबे समय तक पानी में तैर सकते हैं हाथी दिन के करीब 16 घंटे सिर्फ खाना खाने में ही बिता देते हैं हाथी लगबख एक दिन में 120 kg तक खाना खा सकते हैं मादा हाथी बहुत बड़े जुन्डों में रहती हैं जिनका नेतरत एक बुड़ी मादा हाथी ही करती है नर हाथी 12 से 15 साल की आयू के बीच जुन्ड छोड़ देते हैं जानवरों में हाथियों का दिमाग सबसे बड़ा होता है एक हाथी का बच्चा अकसर आराम के लिए अपनी सून्ड को चूसता रहता है हाथी भी मनुस्यों की तरह राइट या लेफ्ट हैंड़ होते हैं एक हाथी की चमड़ी लगबग एक इंच तक मोटी हो सकती है हाथी की सून्ड ऊपरी होंट और नाक से जूड़ी होती है हाथी के दाथ उसके पूरे जीवन काल तक बढ़ते रहते हैं आज की वीडियो में इतना ही मेरे द्वारा दी गई जानकारी यह आपको अच्छी लगी हो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और वेल आइकान जरूर दबाएं जिससे की मेरे द्वारा डाली गई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय से मिलता रहे मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लाता रहता हूं थैंक्स